Australia study visa के फेब इनटेक, जुलाई इनटेक की बात करेंगे, लेकिन खास तौर पे बात करने जा रहे हैं नर्सिंग के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि फेब इनटेक के लिए भी उनके पास कितनी ऑप्शंस हैं ये आप समझ लीजिए ताकि टाइमली अप्लाई कर सकें। उसके बाद अगर हम जुलाई इनटेक की बात करें, वहाँ भी आपको कुछ अच्छी ऑप्शंस मिलने वाली हैं। कैसी ऑप्शन है, कब तक अप्लाई किया जा सकता है, किन किन प्रोफाइल्स के लिए ये ऑप्शन ऑप्शंस मिल सकती हैं, इसी पर आज की ये वीडियो रहने वाली है ताकि स्टूडेंट्स जल्दी से जल्दी इन चीज़ों को समझते हुए अप्लाई कर सके। स्वागत है आप सभी का, मैं हूं Harjot kaur। डिटेल में ये पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं स्टडीज केयर अब्रॉड चंडीगढ़ से Australia study visa expert Manpreet Singh Cheema ji हमारे साथ हैं। स्वागत है आपका।
Thank you ma'am.
Manpreet ji, ज़रूर बताइए, नर्सिंग स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं, कमिंग इनटेक की बात करें, फेब इनटेक है और उसके बाद जुलाई इनटेक है, तो कितनी ऑप्शंस, कितनी सीट्स मिल सकती हैं नर्सिंग स्टूडेंट्स को, कितनी जल्दी करनी चाहिए, कितना कवर अप हो चुका है सीट्स की बात करें तो ओवरऑल स्टूडेंट्स अप्लाई करने के बारे में जो अभी सिर्फ सोच ही रहे हैं, अप्लाई किया ही नहीं है, उनको आप क्या कहना चाहेंगे कमिंग इनटेक्स को देखते हुए?
जी हरजोत मैम, देखो कोई भी बच्चा अगर नर्सिंग में जाना चाहता है तो काफ़ी universities की सीट्स फुल हो गई हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि काफ़ी universities के सीट्स अभी अवेलेबल हैं और ऐसी ऐसी universities भी हमारे पास अवेलेबल हैं जिनमें एट एट हंड्रेड आवर्स का, एट हंड्रेड आवर्स का क्लिनिकल प्लेसमेंट भी मिलेगी बच्चे को ड्यूरिंग देयर नर्सिंग। तो अगर कोई भी बच्चा अप्लाई करना चाहता है फॉर फेब इनटेक तो this is the right time और this is the last chance for them to apply for the Feb intake. आप अभी आइए, हम 24 Hrs में हमारे पास नर्सिंग की ऑफर आ रही है जिस पे लिख के आएगा 800 आवर्स का क्लिनिकल प्लेसमेंट भी लिख के आएगी, स्कॉलरशिप्स लग के आएंगी। तो ये सारी चीज़ें रिटर्न में universities दे रही हैं और universities भी बहुत हाई रैंक्ड यूनिवर्सिटी है जिनका शुरू से ही नर्सिंग बहुत हाई रैंक्ड रहा है और कभी भी नर्सिंग में उनके visa रिफ्यूज़ल्स नहीं आते हैं। तो अगर कोई स्टूडेंट फेब में अप्लाई करना चाहता है, फेब बड़ा इनटेक होता है, अभी भी सीट्स काफ़ी बची हुई हैं नर्सिंग के लिए, तो अगर कोई अप्लाई करना चाहता है, उसको लग रहा है कि मेरा चांस निकल गया, तो मैं ये बोलूँगा कि अभी भी चांस है, आप अभी भी अप्लाई कीजिए, आपको Offer Letter मिलेगा, टाइमली मिलेगा और आप अपने फाइनेंशियल्स रेडी रखिए, हम आपकी एडमिशन करवाएंगे in for this course bachelors of nursing. Second July intake, July intake में सीट्स अवेलेबल होती हैं बट जनवरी जितनी नहीं होती हैं, बिकॉज बहुत दो universities हैं जिनके पास जुलाई इनटेक में नर्सिंग की सीट्स अवेलेबल होती हैं। तो उन दो universities में जितने भी बच्चे मिस कर जाएंगे या जो नए बच्चे प्लस टू पास आउट होंगे वो सारे ट्राई करेंगे उन सीट्स को ग्रैब करने के, तो चांसेस कम हो जाते हैं। मैं ये नहीं है कि जुलाई में मिलेगी नहीं सीट, लेकिन अगर आप जुलाई के लिए भी देख रहे हो तो आपको पहले से ही प्रिपरेशन करके रखनी पड़ेगी, क्योंकि नर्सिंग की एक चीज़ है, कि नर्सिंग की Offer Letters यूनिव ऑफ, अच्छा एक चीज़ यहाँ क्लियर कर दूँ, नर्सिंग में Offer Letter सीट की गारंटी नहीं होती Australia में।
ओके।
यूनिवर्सिटी के पास अगर 50 सीटें हैं तो वो 100 ऑफर्स देगा, क्योंकि उनको पता है कि बच्चा अगर एक वो अपनी सीट नहीं छोड़ना चाहते हैं तो वो उसी सीट को फिल्ड मानते हैं जो बच्चा फीस डिपॉजिट करवा देगा।
ओके।
तो अगर आप Offer Letter लेके भी घर बैठे हुए हैं कि मेरे तो अभी स्टार्ट होने में कोर्स में टाइम है, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं।
ओके।
अपनी जल्दी से जल्दी फीस डिपॉजिट करवा दीजिए, because fees deposit होने पे ही वो सीट ब्लॉक करेगी यूनिवर्सिटी। और अगर आपके आपसे पहले कोई और करवा गया जो शायद अप्लाई भी आपसे बाद में कर रहा है लेकिन Offer Letter लेके नेक्स्ट डे ही वो फीस डिपॉजिट करवा देगा, तो आप अपनी सीट मिस कर जाएंगे। तो डोंट वेस्ट योर टाइम. ये मत सोचिए मेरे तो सेवन बैंड है, मेरे हाथ में ऑफर है, मेरे को तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं, चाहे मैं नेक्स्ट डे लास्ट डे जाके मैं फीस डिपॉजिट करवाऊँ। आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। Just go and deposit your fee. नहीं अप्लाई करा है तो come with your financials, meet our team. हमारे पास बहुत एक्सपर्ट टीम है जिनके पास 10 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, जितने भी काउंसलर्स हैं। तो मुझे लगता है काउंसलर की भी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी और बहुत बड़ी जॉब है। हम हमें लगता है कि शायद किसी से मिलके और सिर्फ अप्लाई करने जा रहे हैं, पर मुझे लगता है कि वो एक आपको करियर गाइड कर रहा है और वही बंदा आपको प्रॉपर गाइडेंस दे सकता है जिसको प्रॉपर नॉलेज है। तो हमारी टीम बहुत एक्सपर्ट है, बहुत एक्सपीरियंसड है। आप हमारे पास आइए, हम डायरेक्टली पहले दिन ही यूनिवर्सिटी से बात करके आप ये एप्लीकेशन सबमिट करेंगे, फाइनेंशियल डिस्कस कर लेंगे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो Feb intake is yes open for nursing students, plus you can apply for July also, लेकिन प्रेफरेंस आप फेब को दीजिए।
जी बिल्कुल, तो बहुत ही खास पॉइंट्स आपको मनप्रीत जी ने गाइड किए हैं, जैसे कि उन्होंने बताया कि चाहे Offer Letters मिल रही हो लेकिन जब तक आप अपनी फ़ीस डिपॉजिट नहीं करवाते हैं तब तक आप ये नहीं मान सकते कि आपकी एडमिशन हो गई है। तो इसीलिए ये ये कुछ चुनिंदा बातें हम अपनी वीडियोस के ज़रिए इसीलिए स्टूडेंट्स को गाइड करते हैं ताकि वो अवेयर हो क्या सिचुएशंस चल रही हैं, आप एडमिशन प्रोसेस में कहीं भी पीछे ना रह जाएँ, क्योंकि कई बार अच्छी से अच्छी प्रोफाइल वाले स्टूडेंट्स भी राइट इन्फॉर्मेशन ना होने की वजह से अपनी आ, अपना visa नहीं ले पाते हैं। तो एंड में ज़रूर मनप्रीत जी ये भी बताइए, हालांकि टाइम तो काफ़ी हो चुका है, ये भी ज़रूर बताइए, जैसे कि हम सब जानते हैं Australia Study visa की बात करें, वहाँ की स्टडी की क्वालिटी अलग ही है। जब नर्सिंग की बात करती हैं तो क्या खास इतना रहता है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हमेशा फाइलिंग, बहुत ज़्यादा फाइल्स लगती हैं, चुनिंदा स्टूडेंट्स की ही एडमिशन हो पाती है। क्या खास है Australia की नर्सिंग कोर्सेज में?
जी मैम, देखो जो Australia कोई भी कंट्री है, चाहे आप किसी भी कंट्री से नर्सिंग कर रहे हो, ये जैसे हमारे इंडिया से भी बच्चे कर रहे हैं, मैं ये नहीं बोलूँगा कि यहाँ का एजुकेशन सिस्टम ठीक नहीं है, बट Australia में प्रैक्टिकल नॉलेज जो बच्चे को मिलती है मेरे को लगता है कहीं पे भी नहीं मिलती है।
जी। हम्म। जी।
प्लेसमेंट्स हैं, फिर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी हैं, वेजेस बहुत अच्छे हैं। यहाँ पे अगर हम नर्सिंग करने के बाद देखते हैं कि जो छोटे सिटीज़ हैं बहुत कम सैलरीज मिलती है नर्सिस को, लेकिन Australia में वेज रेट बहुत अच्छा है। मेरे को लगता है ज़्यादा वेजेस ही Australia में मिलते हैं। तो अगर कोई बच्चा Australia से नर्सिंग करता है एज अ, वो Australia में रजिस्टर हो जाता है एज अ नर्स, तो वो हाईली पेड जॉब्स कर सकते हैं। universities जैसे मैंने बताया हाईली रैंक्ड universities हैं, डिग्री की वैल्यू बहुत है वहाँ पे, तो मेडिकल सिस्टम बहुत अच्छा है, प्लेसमेंट्स अच्छी हैं, तो बच्चे का एक करियर सिक्योर हो जाता है Australia में जाके। पीआर ईजी है, जो सर बंदा पूछता है कि सर पीआर हो जाएगी, पीआर हो जाएगी, मुझे लगता है नर्सिंग में जाके सबसे ईजिली बच्चा पीआर होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनके कारण मुझे लगता है कि वहाँ की जो नर्सिंग है थोड़ी सी डिफरेंट है हमारे कंट्री से। तो अगर कोई बच्चा जाना चाहता है तो Australia is also very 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 good option for them to do this course, bachelors of nursing.
चलिए ठीक है, तो स्टूडेंट समझ चुके हैं कि कितना ज़रूरी है अगर आपने नर्सिंग कोर्सेज में अप्लाई करना है Australia Study visa के लिए तो फेब इंटेक कितना खास रहने वाला है। उसके बाद जुलाई इंटेक में भी कुछ कुछ ऑप्शंस रहने वाली हैं, तो टाइमली ज़रूर अप्लाई कीजिए, सही ऑप्शंस के साथ अप्लाई कीजिए। मन में कोई सवाल है, डाउट है तो लगातार नंबर डिस्प्ले इस पर कॉल कीजिए, पूरी जानकारी लीजिए। बहुत बहुत थैंक्स मनप्रीत जी, स्टूडेंट्स को हर बार की तरह आज भी इस वीडियो के ज़रिए आपने बहुत अच्छे पॉइंट्स जो है बताए हैं, उनको अवेयर किया है, टाइमली अप्लाई करने की वैल्यू भी उनको बताई है, सही प्रोसेस के बारे में भी गाइड किया है। आगे भी हम स्टूडेंट्स के लिए इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you ma'am.